ਦੇਸ਼ ਦੁਨੀਆ ਦੀ ਹਰ ਵੱਡੀ ਖਬਰ ਦੇ ਲਈ ਹੁਣੇ ਡਾਊਨਲੋਡ ਕਰੋ number 1 news app Dainik Savera Times.
हमारे देश के नेताओं ने और हमारी पॉलिटिकल पार्टियों ने देश की सियासत को बर्बाद कर दिया। आज लोग सियासत को और सियासतदानों को बड़ी ख़राब नज़र से देखते हैं। पंजाब की जनता ने हर पार्टी को भरपूर मौका दिया, अकालियों को, भाजपा को मौका दिया, कांग्रेस को मौका दिया। इन सारी पार्टियों ने पंजाब की जनता को धोखा दिया, उनके साथ धक्का किया। हमने मुख्य विरोधी का काम निभाया और अब पंजाब कह रही है, पंजाब की जनता कह रही है कि अब तुम लोग तैयार हो गए हो, अब तुम्हें बड़ी सेवा का मौका देना है, सरकार चलाने का, सरकार में रहकर पंजाब की जनता की सेवा करने का मौका इस बार तुम्हें देंगे।
2022 ਵਿਧਾਨ ਸਭਾ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਜਿਹੜੀ ਸਰਗਰਮੀ ਹੈ ਉਹ ਪੂਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਤੇਜ਼ ਹੋ ਚੁੱਕੀ ਹੈ। ਕਾਰਨ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਿਗਮ ਜਿਹੜੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਚੋਣਾਂ ਹੋ ਰਹੀਆਂ ਨੇ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪੋ ਆਪਣੇ ਉਮੀਦਵਾਰਾਂ ਨੂੰ ਜਿਤਾਉਣ ਦੇ ਲਈ ਜਿਹੜੇ ਆਗੂ ਨੇ ਉਹ ਅੱਡੀ ਚੋਟੀ ਦਾ ਜ਼ੋਰ ਲਾ ਰਹੇ ਨੇ। ਬਿਲਕੁਲ ਉਸੇ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਸਹਿ ਇੰਚਾਰਜ ਨੇ Raghav Chadha ਜੀ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਫੇਰੀ ਤੇ ਨੇ। ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਨ ਲਈ ਇਸ ਵੇਲੇ Raghav Chadha ਜੀ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਮੌਜੂਦ ਨੇ। Raghav Chadha ਜੀ, ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਔਰ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ।
ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ, ਥੈਂਕ ਯੂ ਸੋ ਮਚ.
ਜੀ। ਔਰ ਚੱਢਾ ਸਾਹਿਬ, ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਸਿਆਸਤ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਵੇਲੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਔਰ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਲੋਕ ਚੱਢਾ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਜਾਣਨ ਜ਼ਰੂਰ ਲੱਗ ਪਏ ਨੇ ਔਰ ਕਹਿਣੇ ਲੱਗ ਪਏ ਨੇ ਕਿ ਐਡਾ ਸੋਹਣਾ ਸੁਨੱਖਾ ਮੁੰਡਾ ਹੈ ਤੇ ਜੇਕਰ ਫਿਲਮਾਂ 'ਚ ਵੀ ਟਰਾਈ ਕਰਦਾ ਤਾਂ ਸ਼ਾਇਦ ਜਿਹੜਾ ਸੀਗਾ ਉੱਥੇ ਵੀ ਅ, ਵੱਡਾ ਨਾਮਣਾ ਖੱਟ ਸਕਦਾ ਸੀਗਾ, ਫਿਰ ਸਿਆਸਤ ਹੀ ਕਿਉਂ?
<laughs> देखिए, मैं I say this very often, कई बार मैं ये चीज़ बोलता हूँ कि आ, हमने राजनीति को नहीं चुना, राजनीति ने हमें चुन लिया, सियासत ने हमें चुन लिया, हमने सियासत को नहीं चुना। और जहाँ तक आ, काम की बात है, मुझे लगता है कि राजनीति के ज़रिए, सियासत के ज़रिए आप लाखों करोड़ों लोगों की ज़िंदगी को बेहतर कर सकते हैं, समाज के लिए कुछ काम कर सकते हैं, अपने सूबे के लिए काम कर सकते हैं, अपने देश के लिए काम कर सकते हैं। और मुझे, मैं बड़ा अपने आप को बड़ा फॉर्चुनेट महसूस करता हूँ कि ऊपर वाले की मेहर है, कृपा है कि उन्होंने इतनी बड़ी एक, एक मौका, एक अपॉर्चुनिटी दी है और पंजाब को संवारने की, पंजाब को खुशहाल करने की, और उसके लिए पूरी आम आदमी पार्टी और पंजाब की जनता रल मिलकर काम करेगी।
ਜੀ। ਔਰ ਜਿੱਥੋਂ ਤੱਕ ਰਾਜਨੀਤੀ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ, ਅ, ਚੱਢਾ ਸਾਹਿਬ, ਜਦੋਂ ਅ, ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਸੀਏ ਰਹੇ ਹੋ ਔਰ ਬਾਹਰ ਵੀ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਆਏ ਹੋ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਅ, ਅੰਨਾ ਹਜ਼ਾਰੇ ਦੇ ਅੰਦੋਲਨ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਜਨਮ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, Raghav Chadha ਵੀ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਨਿਕਲਦੇ ਨੇ। ਸਿਆਸਤ ਨੂੰ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇਖਦੇ ਹੋ? ਡਿਫਰੈਂਸ ਹੈ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਸਿਆਸਤ ਤੇ ਦਿੱਲੀ ਦੀ ਸਿਆਸਤ ਦੇ ਵਿੱਚ?
देखिए, हर राज्य की, हर सूबे की सियासत अलग-अलग होती है।
लेकिन जो मुद्दे हैं, जो इश्यूज़ हैं, वो लगातार सेम हैं। आज पंजाब में सड़क का, पानी का, बिजली का, ये सारे मेन इश्यूज़ हैं। यही इश्यूज़ और जगह पर भी हैं। और साफ बात यह है कि हमारे देश के नेताओं ने और हमारी पॉलिटिकल पार्टियों ने देश की सियासत को बर्बाद कर दिया। आज लोग सियासत को और सियासतदानों को बड़ी ख़राब नज़र से देखते हैं कि ये जो लोग हैं ये या तो गुंडे हैं या तो भ्रष्टाचार पैसे कमाने आए हैं, देश सेवा के लिए कोई नहीं आया। सियासत को ही अब एक बहुत ही एक गंदा प्रोफेशन माना जाता है। और मुझे लगता है कि एक अन्ना हज़ारे साहब का जो आंदोलन हुआ, जिसमें से इस आम आदमी पार्टी इस आंदोलन की कोख से जन्मी, उसने इस इस परसेप्शन को बदलने का एक बहुत बड़ा काम किया है और बदल भी रही है। और एक साफ राजनीति, नेक नियति वाली अच्छी राजनीति जो राज्य की नीति बनाए, ना कि पैसा कमाए, उस दिशा में काम किया है। और मैं बड़ा भाग्यशाली हूँ कि इस पूरी साफ सफाई के अभियान में मुझे भी एक छोटा सा एक किरदार निभाने का मौका मिला है।
ਜੀ, ਔਰ ਤੁਸੀਂ ਲਗਾਤਾਰ ਪ੍ਰਚਾਰ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ, ਨਿਗਮ ਦੀਆਂ ਚੋਣਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਭਖੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਨੇ, ਆਪਣੇ ਉਮੀਦਵਾਰਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਿ ਜਦੋਂ ਦਾ ਤੁਸੀਂ ਸਹਿ ਪ੍ਰਭਾਰੀ ਲਾਇਆ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤਾਂ ਕਾਫੀ ਮਿਹਨਤ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਤੇ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇਖਦੇ ਹੋ ਕਿ ਇਹ ਇਹਨੂੰ ਸੈਮੀਫਾਈਨਲ ਮੰਨਿਆ ਜਾਵੇ ਕਿ 2022 ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀਆਂ ਵਿਧਾਨ ਸਭਾ ਦੀਆਂ ਚੋਣਾਂ ਹੋਣੀਆਂ ਹੋਣੀਆਂ ਵਾ, ਉਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਇਹ ਸੈਮੀਫਾਈਨਲ ਲੋਕ ਮੰਨ ਰਹੇ ਨੇ, ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਕਿ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਹੈ ਕੁਛ ਕਿ ਜਾਂ ਵੱਖਰਾ ਹੋਏਗਾ ਕੁਛ?
देखिए, मेहनत तो हम सब खूब करते हैं, पूरी आम आदमी पार्टी करती है, और सबसे ज़्यादा मेहनत अगर कोई शख्स करता है तो वो हमारे नेता हैं अरविंद केजरीवाल जी, जो मुझे लगता है कि सोते भी सिर्फ दो चार घंटे हैं, बाकी समय सिर्फ काम करते हैं। तो जब वो इतना काम करते हैं तो हम उन हम भी उन उनके आसपास कोशिश करते हैं कि उतना ही काम करके अपनी पार्टी को मजबूत करें और अपने सूबे के लिए कुछ करें। जहाँ तक निगम के चुनाव की बात है, मुझे लगता है कि ये सारे चुनाव जो होते हैं ये अलग-अलग होते हैं। लोकसभा का चुनाव अलग होता है प्रधानमंत्री को चुनने का, विधानसभा का चुनाव अलग होता है मुख्यमंत्री को चुनने का, निकाय का चुनाव अलग होता है मेयर बनाने का, काउंसिल का अध्यक्ष बनाने का। इन चुनावों को जोड़ के नहीं देखा जा सकता। इसका सबसे सरल उदाहरण है उड़ीसा का। जब उड़ीसा में लोकसभा और विधानसभा का चुनाव, मुख्यमंत्री और प्रधानमंत्री चुनने का चुनाव साथ में हुआ, एक ही दिन हुआ 2019 में, और जनता ने एक मशीन पे एक पार्टी को जिताया और उस सरकार, उस पार्टी का प्रधानमंत्री बनाया, और दूसरी मशीन पे दूसरा बटन दबाया और उस पार्टी का मुख्यमंत्री बनाया। लेकिन आम आदमी पार्टी कोई भी चुनाव जो लड़ती है वो जीतने के लिए लड़ती है। और मैं आपको आज अपने विश्वास से बताना चाहता हूँ, और तो मुझे कई दिन हो गए, रोज़ाना मेरे छः छः सात सात जगह पब्लिक मीटिंग और रोड शो लगे हुए हैं। आपने भी मेरे रोड शोज़ कवर करे। जो जन समर्थन, जो सपोर्ट, जो प्यार, जो आशीर्वाद जनता से मिल रहा है, वो वास्तव में अभूतपूर्व है। और वो मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि लोग ये बात साफ कह रहे हैं कि हमने हर पार्टी को ट्राई कर लिया। पंजाब की जनता ने हर पार्टी को भरपूर मौका दिया, अकालियों को, भाजपा को मौका दिया, कांग्रेस को मौका दिया। इन सारी पार्टियों ने पंजाब की जनता को धोखा दिया, उनके साथ धक्का किया। अब एक पार्टी है जो एक ईमानदार अच्छी पार्टी है, जिसकी ओर सब पंजाब के एक एक बच्चा बच्चा, बड़ा बुजुर्ग, हमारे नौजवान बड़ी उम्मीद के साथ देख रहे हैं और कह रहे हैं ये आम आदमी पार्टी है, इसने दिल्ली में एक केजरीवाल मॉडल ऑफ डेवलपमेंट दिया है। उस केजरीवाल मॉडल ऑफ डेवलपमेंट से हमारा पंजाब भी संवर सकता है, हमारा पंजाब फिर से खुशहाल हो सकता है। हम चाहते हैं कि इस बार आम आदमी पार्टी को मौका दिया जाए, सबको ट्राई कर लिया, इस बार आम आदमी पार्टी को मौका देंगे। ये लोग, लोगों के दिल से, जहन से ये आवाज़ निकल रही है और मेरे कानों तक पहुंच रही है मेरे रोड शोज़ के दौरान।
ਜੀ। ਔਰ ਰਾਘਵ ਜੀ, ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਵਿਧਾਨ ਸਭਾ ਚੋਣਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਯਾਦ ਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ 2017 ਦਾ ਦ੍ਰਿਸ਼, ਜਦੋਂ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਝਾੜੂ ਝਾੜੂ ਹੋ ਗਈ ਸੀ ਪੂਰੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਪਰ ਕੁਝ ਕੁ ਗਲਤੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸੀਗੀਆਂ ਉਜਾਗਰ ਹੋਈਆਂ ਸੀਗੀਆਂ। ਹੁਣ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਕਿ ਜੋ ਗਲਤੀਆਂ 2017 ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਨੇ ਕੀਤੀਆਂ, ਉਹਨੂੰ ਪਿੱਛੇ ਛੱਡ ਕੇ 2022 ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਗਲਤੀਆਂ ਨਹੀਂ ਦੁਹਰਾਊਗੀ ਔਰ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਆਪਣੀ ਸਰਕਾਰ ਬਣਾਏਗੀ?
देखिए, हम इंसान हैं और इंसान गलतियां करता है, इंसान अपनी गलतियों से सीखता भी है। समझदार आदमी वो है जो गलतियों से सीखे, सीख ले और फिर आने वाले समय में गलतियां ना करे। उस समय 2017 में या उसके बाद भी आप कह सकते हैं हम नए नए सियासत में आए थे, कुछ कुछ छोटी मोटी गलती हो सकता है हुई हो, उससे हमने सीख ली होगी, हम उससे वाइज हुए होंगे, हमें विजडम आया होगा और आज एक परिपक्व मैच्योर पॉलिटिकल पार्टी की तरह अब आम आदमी पार्टी पंजाब में चुनाव लड़ रही है। और मैं 2017 की आप बात कर रहे हैं, मैं आपको बता दूं कि आज़ाद भारत के इतिहास में, in the history of independent India, पहली पॉलिटिकल पार्टी ऐसी थी जो एक सूबे का चुनाव लड़ती है पहली बार और उसी बार वो मुख्य विरोधी पार्टी, प्रिंसिपल ऑपोजिशन बन जाती है। ये कहीं नहीं हुआ आज तक, इतिहास में कहीं नहीं हुआ। इतिहास के पन्ने आप उठाकर देख लीजिए। तो वो जो इतना प्यार समर्थन पंजाब की जनता ने पहली बार दिया, लेकिन पहली बार मुख्य विरोधी बनाया, कहा ऐसा है नए हो, थोड़ा सीखो काम कैसे होता है, सियासत को कैसे बदलना है, कैसे साफ करना है, थोड़ा सीखो, अनुभव लो, एक्सपीरियंस लो, उसके बाद तुम्हें बड़ा मौका देंगे सेवा करने का। तो पाँच साल के लिए हमें विरोधी बना दिया, मुख्य विरोधी। हमने मुख्य विरोधी का काम निभाया और अब पंजाब कह रही है, पंजाब की जनता कह रही है कि अब तुम लोग तैयार हो गए हो, अब तुम्हें बड़ी सेवा का मौका देना है, सरकार चलाने का, सरकार में रहकर पंजाब की जनता की सेवा करने का मौका इस बार तुम्हें देंगे।
ਜੀ, ਔਰ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਲੋਕ ਇਹ ਵੀ ਕਹਿ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਦੀ ਜੇਕਰ ਸਰਕਾਰ ਬਣੇਗੀ ਤਾਂ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਕਿਸ ਨੂੰ ਦੇਖਦੇ? ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਦਾ ਚਿਹਰਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਤਰਾਸ਼ ਰਹੇ ਹੈ, ਕੌਣ ਹੋਏਗਾ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਵੱਲੋਂ?
देखिए, हमारी बारात का दूल्हा होगा, दूल्हे का नाम हम बहुत जल्द घोषित करेंगे और ऐसा मुख्यमंत्री का चेहरा आम आदमी पार्टी पेश करेगी जो पंजाब की आन बान और शान कहलाने लायक हो। पंजाब के एक एक शख्स को हमारे मुख्यमंत्री पद के उम्मीदवार पे फक्र होना चाहिए। ऐसा पंजाब पंजाब तो होगा बिल्कुल जी, पंजाब की तीन करोड़ आबादी में से कोई एक होगा और बहुत जल्द हम वो चेहरा आपके सामने रखेंगे।
ਪੰਜਾਬ ਤੋਂ ਹੋਏਗਾ ਕਿ ਦਿੱਲੀ ਤੋਂ ਹੋਏਗਾ? ਜੀ, ਔਰ ਗੱਲ ਜਿਹੜੀ ਮੇਨ ਮੁੱਦੇ ਦੀ ਹੈ ਕਿਸਾਨੀ ਅੰਦੋਲਨ ਦੀ ਵੀ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਆ ਕਿ ਕਿਸਾਨੀ ਅੰਦੋਲਨ ਦੇ ਵਿੱਚ Raghav Chadha ਜੀ ਇੱਕ ਬਿਆਨ ਦਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਦਿੱਲੀ ਵਿਖੇ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਪੰਜਾਬ ਪੁਲਿਸ ਦੀ ਤਾਇਨਾਤੀ ਕਰ ਦੇਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ, ਵਿਰੋਧੀਆਂ ਦੇ ਨਿਸ਼ਾਨੇ ਤੇ ਆ ਗਏ ਸੀਗੇ। ਉਹ ਮੈਂ ਬਿਆਨ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਜ਼ਰੂਰ ਆਪਣੇ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਨਾਲ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਨਾ ਚਾਹਾਂਗਾ ਕਿ ਕੀ ਅਸਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚਾਹੁੰਦੇ ਕੀ ਸੀ Raghav Chadha ਜੀ? ਪੋਸੀਬਲ ਸੀਗਾ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਉੱਥੇ ਆਪਣੀ ਪੁਲਿਸ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਤਾਇਨਾਤ ਕਰ ਦਿੰਦੇ?
देखिए, दिल्ली सिंघू बॉर्डर पे बैठे, दिल्ली टीकरी बॉर्डर पे बैठे, गाज़ीपुर बॉर्डर पे बैठे, जो दिल्ली के बाहर है, हरियाणा में लगता है काफ़ी इलाका, वहाँ पर देश का किसान बैठा है और उस पर हमले कराए जा रहे थे। इन्फिल्ट्रेट कर कर उससे उस पर हमले अटैक्स हुए। वहाँ पे लोकल भाजपा के एमएलए कुछ लोगों को लेकर पहुँच गए, जहाँ पे किसानों पे पत्थर फेंके गए, सड़क में कीलें गड़वा दी गई, सड़कें खोद दी गई। ऐसा लगा कि ये कोई वॉर जोन है, कोई दुश्मन देश की फ़ौज वहाँ आ गई है और उससे लड़ने के लिए पूरी हिंदुस्तान की पुलिस फोर्स लग गई है। उस दृश्य को देखकर मुझे लगा कि देश के किसान की रक्षा में एक सुरक्षा बल उतरना चाहिए। मैंने ये नहीं कहा कि कोई कन्फ्रंटेशन होनी चाहिए, बिल्कुल नहीं होनी चाहिए, लेकिन आज यदि पंजाब पुलिस, पंजाब सूबे के मुख्यमंत्री साहब राजा साहब जब दिल्ली आते हैं तो उनके साथ उनकी एक पूरी बटालियन चलती है, बीस-बीस गाड़ियाँ चलती हैं, 200-300 गनमैन चलते हैं, कई एस्कॉर्ट व्हीकल चलती हैं। जब इतनी पुलिस फोर्स मुख्यमंत्री साहब के साथ आ सकती है, उनके एमएलए जब आते हैं दिल्ली या उनके मंत्री आते हैं, चलिए ये भी छोड़िए, उनके जो छोटे-मोटे एडवाइज़र और ओएसडी भी लगे हुए हैं, उनको भी उन्होंने 10-10 20-20 गनमैन दिए हुए हैं।
तो वो जब दिल्ली आते हैं तो वो सारे गनमैन उनके साथ दिल्ली आते हैं। तो जब गनमैन और पंजाब पुलिस के जवान इन मंत्रियों की शोशे के लिए दिल्ली आ सकते हैं तो क्या देश के किसान की रक्षा करने के लिए दिल्ली नहीं आ सकते? तो मैंने यही कहा कि आप पंजाब पुलिस के जवानों को, नौजवानों को वहाँ तैनात करिए और वो हमारे जहाँ किसान बैठे हैं उनको चारों तरफ से घेर लें ताकि उन पर कोई हमला ना हो, उनकी रक्षा करी जाए। रक्षा के लिए कहा, पर पता नहीं क्यों कैप्टन साहब को मेरी बात बड़ी बुरी लगी, उन्होंने बड़े तीखे तरीके से मना कर दिया और कहा मैं सिर्फ बहत्तर घंटे के लिए भेज सकता हूँ पंजाब पुलिस, बहत्तर घंटे के बाद नहीं, सेवेंटी टू आवर्स तक कानूनी तौर पे मैं भेज सकता हूँ, उसके बाद मुझे होम मिनिस्ट्री से परमिशन लेनी पड़ती है। मैं, मैं भी जब जाता हूँ तो मैं परमिशन लेता हूँ। चलो मैं मान लेता हूँ आप सही कह रहे हो कैप्टन साहब, राजा साहब हैं, राजा साहब कह रहे हैं तो सही कह रहे होंगे। तो बहत्तर घंटे के लिए भेज देते, अपनी नीयत तो साबित करते कि मैं पंजाब के किसान की रक्षा करना चाहता हूँ। बहत्तर घंटे के लिए पंजाब पुलिस को वहाँ तैनात कर देते, उसके बाद एमएचए में मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर से परमिशन अप्लाई कर देते। हो सकता है आपको परमिशन मिल जाती, हम भी दबाव बनाते कि परमिशन मिले, आप भी दबाव बनाते, किसान भी दबाव बनाते, और हो सकता है पंजाब पुलिस वहाँ देश के किसान की रक्षा के लिए, सुरक्षा के लिए वहाँ खड़ी हो जाती। लेकिन उन्होंने ये करना ठीक नहीं समझा। और अपनी सिक्योरिटी होती है तो न जाने किस किस को उन्होंने गनमैन दिए हुई हैं, गाड़ियाँ दी हुई हैं, लेकिन जहाँ तक देश के किसान की रक्षा करने की बात है उसे कोई सुरक्षा नहीं दी। और कैप्टन साहब शुरू से ही मोदी साहब के साथ पूरी तरीके से मिलकर काम कर रहे हैं, चाहे वो हाई पावर्ड कमेटी में बैठकर इन काले कानूनों को बनाना हो, चाहे उनके बीते तीन चार हफ्ते के महीने के अगर आप एक्शंस देखें, अमित शाह से मिलने दिल्ली जाते हैं अपने बेटे को ईडी से छुड़वाने के लिए, देश के किसान के लिए कोई बात नहीं करते। किसानों को कहते हैं आंदोलन ख़त्म कर दो, किसानों को कहते हैं जो भाजपा कह रही है उनकी बात मान लो, मोदी की बात मान लो। तो लगातार उनका जो एक रवैया रहा है, कंडक्ट रहा है, वो ये साबित करता है कि वो भी उनमें और भाजपा में कोई फ़र्क नहीं है। मैं तो ये बहुत बार कहता आया हूँ, लोग उसे एक पॉलिटिकल बयान लेते हैं, लेकिन मैं सच में ये कह रहा हूँ कि वो एक बीजेपी के एजेंट की तरह काम कर रहे हैं और अब उन्हें औपचारिक तौर पे ऑफिशियली बीजेपी ज्वाइन कर लेनी चाहिए। उनकी कुछ मजबूरियां होंगी, लेकिन आज वो बीजेपी की एजेंट की तरह काम कर रहे हैं, तो उनको ऑफिशियली बीजेपी ज्वाइन कर लेनी चाहिए और अगर कर लेंगे तो ईडी वीडी के जो पर्चे चल रहे हैं वो भी ख़त्म हो जाएंगे।
ਜੀ। ਔਰ ਜਦੋਂ ਕਿਸਾਨੀ ਅੰਦੋਲਨ ਦੀ ਅ, ਚੱਢਾ ਸਾਹਿਬ ਗੱਲ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਤਾਂ ਅ, ਅੰਨਾ ਹਜ਼ਾਰੇ ਦੇ ਅੰਦੋਲਨ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਇੱਕ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਦਾ ਜਨਮ ਹੋਇਆ ਸੀ। ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਕਿ ਇਸ ਅੰਦੋਲਨ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਕਿਸੇ ਸਿਆਸੀ ਪਾਰਟੀ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਭਾਰ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ?
देखिए, मैं इस आंदोलन को सियासत के चश्मे से नहीं देखता। ये बड़ा पाक साफ आंदोलन है और इस आंदोलन को जो भी व्यक्ति सियासत से जोड़कर या सियासत के चश्मे से देखने की कोशिश करेगा वो गलती खाएगा।
ਪਰ ਚੱਢਾ ਸਾਹਿਬ, ਸਵਾਲ ਦੱਸੋ, ਸਵਾਲ ਵੱਡਾ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਜੇਕਰ ਅੱਜ ਸਿਆਸਤਦਾਨ ਨਿਕੰਮੇ ਸੀਗੇ ਤਾਂ ਅੱਜ ਕਿਸਾਨ ਨੂੰ ਮਜਬੂਰਨ ਵਸ ਹੋ ਕੇ ਦਿੱਲੀ ਜਾਣਾ ਪਿਆ, ਤੇ ਲੋਕ ਇਹ ਕਹਿ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿ ਜੇਕਰ ਸਿਆਸਤਦਾਨ ਸਾਡੇ ਕਮਜ਼ੋਰ ਨੇ, ਜਿਹੜੇ ਲੀਡਰ ਕਮਜ਼ੋਰ ਨੇ, ਤਾਂ ਇਸ ਅੰਦੋਲਨ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਪਾਰਟੀ ਦਾ ਉਭਾਰ ਹੋਵੇਗਾ ਜਿਹੜਾ ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ ਨਵੀਂ ਦਿਸ਼ਾ ਵੱਲ ਲੈ ਕੇ ਜਾਵੇਗਾ। ਇਹ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਹੈ
देखिए, ये इसका जवाब तो किसान नेता दे सकते हैं, जो जत्थेबंदियां हैं, उनके जो आगू हैं, जो लीडर्स हैं, वो जवाब दे सकते हैं। इसका जवाब मैं तो नहीं दे सकता, लेकिन मैं इस आंदोलन को सियासत से जोड़ के नहीं देखता हूँ।
ਜੀ। ਔਰ ਲਾਸਟ ਸਵਾਲ ਹੈ, ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਕਿ ਜਿੱਡਾ ਵੱਡਾ ਇਕੱਠ ਦਿੱਲੀ ਵਿਖੇ ਹੋਇਆ, ਕੇਂਦਰ ਦੀ ਮੋਦੀ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਜਿਹੜੀਆਂ ਮੰਗਾਂ ਮੰਨ ਲੈਣੀਆਂ ਚਾਹੀਦੀਆਂ?
बिल्कुल, और मैं ये बता दूं आपको, अभी तक मोदी साहब का सामना बब्बर शेरों से नहीं हुआ था, अब बब्बर शेरों से हो गया है। और जब तक ये तीन काले कानून खारिज नहीं होते, रिपील नहीं होते हैं, देश का किसान, पंजाब का किसान हिलने वाला नहीं है। और मोदी साहब को तीन काले कानून इसी समय खारिज कर देने चाहिए। न जाने क्यों उन्होंने इस अहम की लड़ाई बना लिया है। मुझे बताइए कि दो चार लोगों को खुश करने के लिए ऐसी क्या दोस्ती है उनकी कि दो चार लोगों को खुश करने के लिए मोदी साहब ने देश की बासठ करोड़ आबादी को खफा कर दिया। जो किसान हैं या फार्म लेबरर्स हैं, बासठ करोड़ आबादी से दुश्मनी ले ली सिर्फ चार लोगों को खुश करने के लिए। अब ऐसी भी क्या दोस्ती है, क्या मजबूरी है भाई। एक एक किसान कह रहा है कि जिसके हित के लिए, जिसके भले के लिए आप ये कानून लाए हो, वो ही कह रहा है कि ये इससे हमारा भला नहीं है, इससे तो हम बर्बाद हो जाएंगे। तो जिसके लिए कानून लाए हो उससे बात तो करो, उससे समझो तो सही। वो कह रहा है कि मुझे कानून नहीं चाहिए, वो कह रहा है मेरी ज़मीन चली जाएगी, वो साफ कह रहा है कि मैं बंधुआ मजदूर बन जाऊंगा, मंडियां ख़त्म हो जाएंगी। सारी चीज़ें आपके सामने हैं कि कैसे इस इन तीन काले कानूनों से पूरी जो मुनाफा है खेती बाड़ी का, वो तीन चार कॉरपोरेट को चला जाएगा और किसान बर्बाद हो जाएगा। तो आम आदमी पार्टी और हमारे नेता अरविंद केजरीवाल जी की ये साफ मांग रही है। उन्होंने खुद विधानसभा के पटल पे इन तीन काले कानूनों को फाड़ कर ये मैसेज दिया कि आम आदमी पार्टी इन तीन काले कानूनों के खिलाफ है और हम चाहते हैं कि ये तीनों काले कानून खारिज किए जाएं।
ਜੀ ਰਾਘਵ ਜੀ, ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਤੁਸੀਂ ਗੱਲਬਾਤ।
ਥੈਂਕ ਯੂ ਜੀ।
ਔਰ ਲਗਾਤਾਰ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਿਗਮ ਚੋਣਾਂ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਆਪਣੇ ਆਪਣੇ ਉਮੀਦਵਾਰਾਂ ਨੂੰ ਜਿਤਾਉਣ ਦੇ ਲਈ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਨੇਤਾ ਨੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅੱਡੀ ਚੋਟੀ ਦਾ ਜ਼ੋਰ ਲਾ ਰਹੇ ਨੇ ਤਾਂ ਜੋ ਅ, ਜਿਹੜੀ 2022 ਦੇ ਲਈ ਸਥਿਤੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਸਾਫ਼ ਹੋ ਸਕੇ ਔਰ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਆਪਣੇ ਜਿਹੜੇ ਉਮੀਦਵਾਰ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਿਤਾਇਆ ਜਾ ਸਕੇ। ਔਰ ਬਿਲਕੁਲ ਉਸੇ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਸਹਿ ਇੰਚਾਰਜ ਨੇ Raghav Chadha ਜੀ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਪੂਰੇ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਦੌਰਾ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਔਰ ਆਪਣੇ ਉਮੀਦਵਾਰਾਂ ਨੂੰ ਜਿਤਾਉਣ ਦੇ ਲਈ ਅੱਡੀ ਚੋਟੀ ਦਾ ਜ਼ੋਰ ਲਾਇਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਔਰ ਤੁਸੀਂ ਬਣੇ ਰਹੋ DainikSavera TV ਦੇ ਨਾਲ। ਅਗਲੀਆਂ ਅਪਡੇਟ ਦੇ ਲਈ ਅਗਲੀ ਇਹ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਸ਼ਖਸੀਅਤ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਨ ਲਈ ਫਿਰ ਮੁਲਾਕਾਤ ਕਰਾਂਗੇ। ਤਦ ਤੱਕ ਲਈ ਮੈਨੂੰ ਦਿਓ ਇਜਾਜ਼ਤ। ਕੈਮਰਾ ਪਰਸਨ ਪਵਨ ਦੇ ਨਾਲ ਮੈਂ ਅਮਨ ਚੰਦ, DainikSavera TV, Jalandhar.
All World Open Challenge 17 time gold medalist Mian Rafiq Mohammad ਪੰਡਿਤ, ਮੌਲਵੀ, ਬੇਗਮ, ਤਾਂਤਰਿਕ, ਇਹਨਾਂ ਚੋਰਾਂ ਠੱਗਾਂ ਤੋਂ ਸਾਵਧਾਨ। ਸਪੈਸ਼ਲਿਸਟ ਵਸ਼ੀਕਰਨ, ਸੱਟਾ ਨੰਬਰ, ਲਵ ਮੈਰਿਜ, ਪਤੀ ਪਤਨੀ ਚ ਅਣਬਣ, ਵਿਦੇਸ਼ ਚ ਪੱਕਾ ਹੋਣਾ, ਕਾਰੋਬਾਰ ਦਾ ਨਾ ਚੱਲਣਾ, ਸਿਰਫ 31 ਘੰਟਿਆਂ ਵਿੱਚ ਸਮਾਧਾਨ। Free free free. Mian Rafiq Mohammad, mobile 84374 94647, 84374 94648।